नमस्कार देविमी समचार में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ इक्षच राधरी बुलेटिन की शुरुआत करते हैं हम जानकारी के साथ भारत जोड़ो यात्रा को एक साल पूरे हो गए कॉंग्रेस पार्टी आज करेगी कारिकम पूरे हम जानकारी आपको बतारे हैं इस वक्ती कॉंग्रेस लेता राधर जोड़ो यातरा को एक साल पूरा हो गया इस मौके पार्टी ने देश के हरजिले में भारत जोड़ो यातरा का एलान कर दिया है बता दे कि राहूल गांधी ने पिछले साल 7 सितंबर को भारत जोड़ो यात्रा शुरू की थी जिसमें राहूल गांधी पार्टी के कई निताओं के साथ 4000 किलो मीटर से अधिक लंबी यात्रा की थी सास सितंबर को भारत जोड़ो यात्रा की एनवर्जिरी के मौके पर कॉंग्रेस जिला इस्तर पर यात्रा आयुजित करेगी। यात्रा निकाली चाहेगी। आपको बता दे राहूल गांदी ने 4000 किलोमीटर से आधिक लंबी यात्रा की फिए इस दोरान कई नेताओं ने उनके साथ मौझूद रहे थे। इसके साथ ही आपको बता दे राहूल गांदी ने 12 राज्यों की पद्यात्रा की थी तो भारत जोड़ो यात्रा को एक साल पूरा हो गया जिसको लेके कॉंग्रेस बाटियाद एनिवर्स्टी मिरा आ रही है जिसके चलते राहूल गांदी ने 4000 किलोमीटर से अधिक लंबी यात्रा की थी तो भारत जानकारी के लिए हमारी संबाद अता तुशार गुपता फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं तुशार क्या जानकारी है अबरदेश के सभी मुख्यालों पर आज यात्रा निकाली जाएगी क्या समय होगा किस-किस जिलो से यात्रा निकाली जाएगी अबर जही सकतर तक यह पूरी यात्रा निकाली जाएगी एक साल पूरा हो चुका है राहूल गांदी को पदियात्रा करें हुए और ऐसे में जो कॉंग्रेस पार्टी है इसे एक जश्तिकर गूप बना रही है और इसी की तरह इसे एक जर्मुस्तव की तरह आज जिस करह से एक यात्रा की थी, जिसमें लोगों को जोड़ने की कोशिश की थी और साथ-साथ-गौंग्रेस पाटे को मजबूट बनाने की कोशिश की है तो कई मैं कहीं जो कॉंग्रेस के अलमेगा पत्धिकारी है वो काफी खुश थे भारत जोड़ो यात्रा से तो उसी के तहट ये यात्रा का आज एक कारेकरम आयवजित किया जा रहा है एक सालपूर होने पर जी तो तुशार भारेचोड यात्रा को काफी जादा लोगों का समर्थर मिलाता राहुल गांधी को तो वहीं जो आज यात्रा निकाली जा रही है कॉंग्रेस की तरब से उसमें कौन का नेता शामिल होंगे इस कारेकरमों को समाले में फार्टी से तरब है तो तमाम बड़े कॉंग्रेस के निस्ता आज कॉंग्रेस मोक्याले पर मौझूद रहेंगे क्योंकि बारत जोड़ो यात्रा को एक साल पूर्ण हो चुका है और इसे कॉंग्रेस जश्मी की तरह बना रही है और इसी की तरह वो आज चोटी सी पद यात्रा निकालेगी दिन मुद्दों को लेकर राहुल गांधी में यात्रा निकले ती जाए वो बिरमज़ारी हो में प्रदेश में चुराब के वहां जीत मिली है तो कहीं न कहीं बारत जोड़ो यात्रा से काफी फर्क पड़ाए और इसी खुशी को लेकर आज जश्मनाया जाएगा जीब तो दुशार भारत जोड़ो यात्रा को एक साल पूरा हो चुका है जिसको लेकर कॉंग्रेस पार्टी आज कारिकम कर रही है आप बने रही है आपसे अगली ख़बर पर आपसे जानकारी लेते हैं तो आपको बता दें भारत जोड़ो यात्रा को एक साल पूरा हो चुका है बढ़ते अगनी खबर की हो, दिहरादून के विकास नगर में य्मना घार सलयनियास कारेकाम शुरू हो गया इसमी पुषकसिंधामी य्मना घार का सलयनियास किया spray है विकास नगर के हरीपुर्ट शेत में य्मना किनारे बन रहे हैं घार पोर्णिक समय में इसी शेत में होती थी यमना की हुजा तो नमामी गंगे योचना की तैट किया जाएगा इसका निर्माण आपको बता दे MDDA की द्वारा किया जाएगा घाटों का निर्माण पहले फेज में 7 करोर 5 लाग लागत से बनेंगे घाट तो विकास नगर के हरीपूर शेत में गंग यमना की किनारी बन रहे है घाट जिसको लेकर सीम पुषका सिंग्धामी इसका से लेन्यास करेंगे आपको बता दे पहले फेज में 7 करोर 5 करोर की लागत से घाट बनेंगे वहीं दूसरे फेज में 7 करोर की लागत से घाट बनेंगे तो नमामी गंगे योचना के तहर इसका निर्माण किया चाहेगा तो वहीं इस कबर पर हमारे साथ संबाद अता तुशार गुपता जुड़ चुके है तो वहीं पर घाट बनाने का आयोजन किया जा रहा है और इसमें तमाम जो गंगा घाट होंगे वहाँ पर आर्थी का भी आयोजन किया जाएगा इस तरह से हरिद्वार के हरकी पैड़ी में हम देखते हैं कि किस तरह से भव्या आर्थी में होती है रिशिकेश में हम देखते हैं त्रिवेनी घाट पर कि किस तरह से जो आर्थी होती है और लोग उसका लोग उठाने दूर दूर से यहां पहुंसते हैं और इसी के तहत यह कमाम तो घाट है भू बनाए जा रहा है और शाम के वड़ जब यह गाटों पर गंगा आर्थी होगी तो पही ना काई बिल्ज में भी होगी इस कारण जो पूरुजम बढ़ेगा उसके पाइदा मिलेगा और साथा जो जो परंपरा है या से कहा जाए कि तरह से जो पुराणिक काल में भी कहा जाता है कि आपर आगल यमना जी के आर्थी होती थी तो अब देख अब दुबारा से उन्हें रिष्टोर किया जा रहा है देवताओं की नगरी है और ऐसे में पूजा बाठ हर कंड कंड में बरा बसा हुआ है तो ऐसे में जो यह तो नमामी गंगे युजना की तैथ यह घाटों का निर्बाण किया जाएगा तमाम जानकारी साझा करने के दुशार गुपता आपका बहुत-बहुत शुक्रिया अरिद्वार जिले में अवैद खनन करते हुए किया जारा अवैद भंडार की शिकायतों पर जिलादिकारी धीरसिंग गरुयार की निर्देश में बड़ी कारवाई की गए है जिलादिकारी ने SDM और खनना निर्देशित किया कि सवी स्टोन क्रेशर के साथ साथ गली मोहले हाईवे पर भी किया जा रहे है जिसके टीम बना कर कारवाई करके अवैद भंडार की चार्च कर रिपोर्ट बनाई जाए जिसके बाद SDM के नेतित में प्रिशासन की टीम ने सिंडूल हाईवे और अनिशेत्रों में लगवग एक दर्जन अवैद भंडारप पर निर्देशर कर कारवाई की है तो हरीद्वार में अवैद भंडारप पर प्रिशासन सक्त है जिसके चलते जिला अदिकारी के आदेश पर ये कारवाई की गई है जिला अदिकारी के आदेश पर ये कारवाई की गई है आदिकारी के आदेश पर ये कारवाई की गई है आपको बता देए हरीद्वार में एक दर्जन से अदेख भंडारप पर निर्देशन कर कारवाई की गई है वही सेनुल हाईवे और अनिशेत्रों में लगातार प्रिशासन सक्त है लगातार प्रिशासन की तरब से ये कारवाई की जा रही है जिससे टीम बनाकर कारवाई काके अवैद भंडारप की जाज रिपोर्ड बनाई जाए जिसके बाद SDM के नेतित में प्रिशासन की टीम ने सिडुक हाईवे और अनिशेत्रों में लगभग एक दर्जन अवैद भंडारप पर निर्ग्षण कर ये कारवाई की है तो अवैद भंडारप को लेकर लगातार उत्राखन प्रिशासन सजग है जिसके चलते ये कारवाई की जा रही है तो हरिद्वार में अवैद भंडारप प्रिशासन को लेकर ये अवैद कारवाई की है चिलादिकारी की तरब से नेतित में ये कारवाई की गई है तुम्हें इस कबरों जादा जानकारी के लिए हमारे संबादादा शहजाद जूड़ चुके हैं शहजाद अब भंडार को लेकर लगातार पुशासन सक्त है जिसके चलते हरिद्वार में ये कारवाई की गई है शहजाद आपको मेरी अवाज आपा रही है जी जी बताईए तो दुबारा संबर कुन्नी की कोशिश करेंगे संबादा शहजाद से आपको बता दे हरिद्वार में अवेड भंडार कोले के लगातार पुशासन सक्त है जिसके चलते जिलादिकार के आदेश पर ये कारवाई की गई है जिलादिकारी ने SDM और खनन अदिकारी के निर्देशित किया है कि सभी स्टोन क्रेशर के साथ गली मुहले हाईवे पर भी किया जा रहे है जिसके चलते ये कारवाई की जा रही है आपको बदादे टीम बना कर ये कारवाई करने के निर्देश दिये गया है अवेद भंडारन की चार्ज रिपोर्ट सौपने को कहा गया है तो वही हमारे समवाद अताश शहजाद जूर चुकिया है शहजाद अवे भंडारन को लेकर पिर शासन लगातार सक्त दिखाई दे रहा है तो हमारा संपर्ट नहीं हो पारा है फिर से तुबारा कोशिश करेंगे तो आपको बता दे जिलाप अधिकारी के निर्देश पर ये अवेद भंडारन को लेकर लगातार पिशासन सक्त नजर आ रहा है जिसके चलते एक टीम बनाई गई है जिसमें टीम बनाकर कारवाई करके अवेद भंडारन की जाच रिपोर्ट बनाई जाए ये निर्देश दिया गया है आपको बता दे जिसके बाद स्टेम के नेतिम पिशासन की टीम ने सिटकुल हाइवे और अनि शेत्र में लगवक ए दर्जन अवेद भंडान पनिरिक्षर कर कारवाई की बात कई है। पूरक बजट को आज सितमर को सदन की कारवाई के दौरान पारित भी किया जाएगा। तरह को क्या जाएंगे विदेखाएंगे किस तरह से बजट आएगा बजट का पारण करना होगा पारित करना होगा तो इस तरह की चीज़ें अभी बातचीत हुई है और असकारी दिवस भी है क्योंकि फ्राइडे तो सीधे लिए चलते है आपको विकास नगर जहांपर सियम पुष्का सिंग-धामी मौजुद है किम के यम ना किश्रत्धाम का स्लेनेअज कारिकर में मोजुद है کारिकरम में आपको वदा appetite सीधे लिये चलते है विकास नगर तो सीधी तस्वीर हैं आपको विकास नगर की दिखा रहे हैं जहां पर यमना घाट और यमना किश्रधाम का सिर्यान्यास कारिकरब में स्रियम पुष्का सिंधामी मौझूद हैं आपको बता दें कि यमना घाट और यमना किश्रधाम का सिर्यान्यास कारिकरब हैं तो आपको बता दे किश्तुञद्हाम का ये इसले न्यास कारी कर्म था जिसमें किश्तूर्र उपरिसरिद्गरु का सिर्ण न्यास कारी कर्म किया जा रहा है आपको कि एड़ कि एड़ आपको करें ऑिए एड़ कर दो दो कि एड़ कि एड़ा है तो सीधे तस्वीरें आपको विकास नगर की दिखा रहे हैं जमना यहाँ पर युमना घाट कारिकरम में मुक्मंत्री पुर्षक सिंग्धामी मौजूद है इसके साथ ही कई अन्यमंत्री भी यहाँ पर मौजूद है युमना घाट और युमना किष्णधाम का घाटों का सिल आ रहे हैं युमना घाट और जमना किष्णधाम का सिला न्यास कारिकरम है इस कारिकरम में सियम पुश्कर सिंग्धामी समेथ कई नेता गड़ भी मौजूद है विकास नगर से सीधी तस्वीरें आपके साथ साज़ा कर रहे हैं बरते खबरों में आगे तहरादून में इबामपती नेताओं की शिकायत पर बागिश्वर की जला अधिकारी अनुराधा पाल के खलाब जांच होगी बताते कि मुख्यों निर्वाचन अधिकारी और कमिशनर को जांच के आदेश्ती हैं वाई बामपती पार्टियों की प्रतिनीदी मंडल की प्रेस कॉंफरेंस को लेकर बागिश्वर डियम ने आना कानी की थी भारत निर्वाचन अधिकारी को प्रक्रण में आवश्यक कारवाई करने के निर्देश दिये हैं तो कुमाओ कमिशनर को जांच के आदेश दिये गए हैं आपको बता देख अधुनराधा पाल के खिलाफ ये जांच के आदेश दिये गए हैं प्रधानमंति नरीद मोदी की तरफ से हिमाल है और उत्राखन को दिये गए साड़ी ग्यारा सो करोड के आध्यो की पैकेज पर हैद्वार से लोकसवा सांसर रमीश पोक्रियाल निशक ने कहा कि जिस तरह से पूर प्रधानमंत्री अटिल बिहारी बासपाई ने उत्राखन को बनाने और ध्यो के पैकेज देखकर सवारने का काम किया था प्रधानमंति नरीद मोदी भी उत्राखन के विकास के लिए लगातार केंच से सौगाद देने का काम कर रहे हैं सांसत ने कहा कि इस पैकेश के मिलने के बाद उत्राखंड में विकास की रफ्तार तेज होगी और आज में जंता को विकास की योशनाओं का लाप मिलेगा के लिए बहुत स्वभागय का विश्य है कि देश के सोसी प्रदान मस्ति नरेंद बोधी जी जिस तरीके से उत्राखंड को लगातार और लगातार विकास की दिशा में आगे बढ़ा रहे हैं और उनका हमेशा आशिरवाद रहा है आज हमारे लिए एक और तोफा उन्होंने दिया है कि केंद्री मंति मंदल ने उत्राखंड और हिमांचन इन दोनों राजियों को अतिरिक पेकेज दिया है लगबद 1100 करोण 1164 दसनल लग पांस तीन करोण रुपए का जो यह पैकेज है जो आगा में पांच वरसों तक जो यूनिट अपना विस्तार करना चाहिए जो नई यूनिट है और दियोगी चेत्र में उनके लिए विशेज प्रोच्षान की दिशा में यह पैकेज जो 1100 क प्रोड का मिला है यह निशित रूप में उत्राखंड के लोग बहुत हर्शी थे हैं इसी जांच को आगे बढ़ाते हैं आज हमारी टीम में जो विजिलेंस के टीम थी उसके द्वारा राज्यकर विभाग के करमचारी दीपक को रंगयातों गिरभदार किया गया तीन जार लगतार चारी है नमस्कार